राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्राध्युकी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे धनी कारेक्रमों की शंखला क्या है हमारी चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर भूगोल शिक्षन के कारेक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तु थे उच्चतर माध्धमिक कक्षा के चात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारेक्रम एंसी ए आर्टी दोरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्षक है लोहे और इस्पात उद्योग की अवस्थिती लोहा और इस्पात उद्योग मुख्य रूप से कच्चे माल पर आधारित वजन खोने वाला उद्योग है कच्चे माल की तुलना में तैयार माल का वजन काफी कम होता है इस उद्योग को लह अयस्क, कोईले, चूने के पत्थर, डोलमाइट और मैगनीज की जरूरत होती है एक टन कच्चे लोहे के उत्पादन के लिए एक दश्मलोव छे टन लह अयस्क, शून्य दश्मलोव आठ टन कोग यानि इसे बनाने के लिए एक दश्मलोव पाँच टन कोईला चाहिए और शून्य दश्मलोव पाँच टन चूने के पत्थर और डोलमाइट की आविशक्ता होती है ये भारी भरकम तथा अपेक शक्रत सस्ते पदार्थ हैं इसलिए लोहे और इसपात के कारखाने उसी स्थान पर लगाए जाती हैं जिस स्थान पर इन पदार्थों को इकठा करने में कम से कम लागत आती हो किवल जमशेदपुर के कारखाने की ऐसी आदर स्थिती है अन्य कारखाने या तो लह आयस्क के छेत्रों के निकट स्थित हैं जैसे रावर केला, भेलाई, भद्रावती और सेलम या कोईलाक शेत्रों के निकट स्थित हैं जैसे दुरगापुर, बोकारो और बर्नपुर कुल्टी वशाका पत्फनम का लोहे और इस्पात का कारखाना इसका अपबाद है तथा इसके स्थिती ततवर्ती है सभी कारखाने प्रमुखरिल मार्गों पर स्थित हैं जो इन्हें विशाल नगरिय बाजारों से जोडते हैं टाटा लोहा और इस्पात कम्पने जमशेदपूर की लोह अयस्क और कोईलाक शेत्रों के मध्य आदर्श स्थिती है ये कॉलकाता के उत्तर पश्चिम में 240 किलोमेटर की दूरी पर कॉलकाता मुंबई के मुख्यरेल मार्क पर स्थित है लोह अयस्क सिंग भूम की नोवा मुंडी और बादाम पहाड की आबद्ध खानों तथा उडीसा की जोड़ा खानों से मैंगनीज को केंदुजार जिले की जोड़ा खानों से तथा चूने का पत्थर और डोलोमाइट उडीसा के सुंदर गड़ जिले से प्राप्त किया जाता है कोकिंग कोईला जर्या और पश्चिम बोकारों के कोईला क्षेत्रों से आता है सुबर्न रिखा और खोर काई नदियों पर बने डिमना बांध के पीछे बनी जील से जल की आविशक्ता पूरी की जाती है जमशेत्पूर में और इसके आसपास अनेक भारी उद्योग किंद्रित हो गए हैं इसलिए ये एक सुविक्सित और द्योगिक संकुल बन गया है भारतिय लोहा और इसपात कंपनी के तीन कारखाने हैं जो कुल्टी, हीरापूर और बर्नपूर में स्थित हैं हीरापूर में केकल ढलवा लोहा जबकि कुल्टी बर्नपूर में इसपात बनाया जाता है बाराकर नदी पर स्थित, कुल्टी का लोह का कारखाना भारत का सबसे पुराना विद्यमान कारखाना है इन कारखानों की वारशिक उत्पादन क्षमता दस लाख टन है ये दामोदर खाटी के कोईला क्षेत्रों के केंद्र में स्थित है इन कारखानों के लिए लह अयस्क जारखंड के सिंग भूम की खानों से लाया जाता है कोईला रानिगंज जरिया तथर्रामनगर से और चूने का पत्थर उडिसा के गंगपुर से आता है आलवण जल दामोदर नदी से मिल जाता है यद्धपी इसके लिए कच्चे माल एकत्र करने की लागत जमशेत्पुर के टाटा के कारखाने से अधिक है लेकिन इसकी स्थिती आर्थिक दृष्टी से टाटा के कारखाने की तुलना में अधिक लाबधायक है क्योंकि इसके लिए उप्योग में रेल के डिब्बों का दुतरफा उप्योग होता है इन कारखानों के लिए लह अयस्क ले जाने वाले डिब्बे लोटते समय रावर केला और भिलाई के सैयंत्रों के लिए कोईला ले जाते है विश्विश्वरिया लूहा और इसपात लिमिटेड भद्रावती करनाटक के शिमोगा जिले में भद्रावती नदी के तठपर स्थित है पचास किलोमेटर दूर बाबा बोदान की पहाड़ियों की कमान गुड़ी की लह अयस्की खानों ने इस कारखाने की स्थिती को प्रभावित किया है आज इन्हीं खानों से इस कारखाने को लह अयस्की आपूर्ती होती है उत्तर पूर्वी पठारों के कोईलाक्षेत्रों से दूर स्थित होने के कारण ये कारखाना सन 1951 तक कोईले के बजाए लकडी का उप्योग करता था लेकिन अब ये कारखाना जोग जल विद्दुत उर्जा संयंत्र से प्राप्त जल विद्दुत का उर्जा के लिए उप्योग करता है राउरकेला इस पात कारखाना राउरकेला कॉलकता मुंबई रेल मार्क पर उडीसा के सुन्दरगड जिले में स्थित है इस कारखाने को जर्मनी की कंपनी कुरूप्स और डिमैक के सहयोग से लगाया गया था इसने 1969 में उत्पादन शुरूग कर दिया था ये मैगनीज और चूने के पत्थर के भंडारों के निकट स्थित है कोईला बोकारो जर्या और तालचिर क्षेत्रों से कोकिंग कोईला कारगली के कोईला प्रक्षालन केंद्र से तथा मैगनीज चूने का पत्थर और डोलुमाइट बीर मित्रपुर से प्राप्त किया जाता है हीरा कुंड से सस्थी पनबिजली मिल जाती है भिलाई इस्पात कारखाना 36 गड़ के दुर्गजिले के भिलाई नाम के स्थान पर रूसी सहियोक से लगाया गया था इसने 1969 में उत्पादन शुरू कर दिया था इस इस्थान का चैन दक्षन की ओर केवल 86 किलोमेटर दूर स्थित दिल्ली राजहरा की हैमेटाइट वर्क के उत्तम कोटी के लह आयस के भंडारों की निकटता के कारण किया गया था इसके लिए कोकिंग कोईला 36 गड़ के कोरबा छित्रों तथा जारखंड के कारगेली शित्रों से तथा मैगनीज, मध्रप्रदेश के बाला घाट और महराश्ट्र के भंडारा जिलों से मगाया जाता है चूने का पत्थर और डोलोमाइट 36 गड़ में ही उपलब्ध है प्रवडा रेल मार्क से परिवहन की सोविधा मिल जाती है दुर्गापुर इस्पात कारखाना पश्चिम बंगाल के बर्दवान जिले के दुर्गापुर में ब्रिटन के सहयोग से स्थापित किया गया था इसने 1962 में उत्पादन प्रारंभ कर दिया था इसे सिंग भूम की नुवा मंडी खानों से लह आयस्क, कोईला, रानी गंज और ज़रिया से मैंगनीज, उडीसा के केंदुजार तथा चूने का पत्थर उडीसा के ही सुन्दरगर से प्राप्त होता है दामोदर घाटी निगम परियोजना से इसे बिजली की आपूर्ती होती है बोकारो इसपात लिमिटेड बोकारो का कारखाना सोवियत संग के सहयोग से 1972 में बोकारो यानी जारखंड में स्थापेत किया गया इस कारखाने को कोईला ज़रिया और बोकारो की खानों से लह अयस्क केंदु जार की केंदु खानों से चूने का पत्थर तथा डोलुमाईट पालाम और जल विद्युत दामोदर घाटी निगम परियोजना से मिलते हैं सेलम इसपात कारखाना तमिलनाडु के सेलम में स्थित है इस कारखाने को लह अयस्क करनाटक की निकटस्थ खानों से तथा लिगनाइट निवेली से मिलता है ये विशिष्ट श्रिणी का इसपात बनाता है विशाखा पत्तनम इसपात परियोजना विशाखा पत्तनम भारत का पहला तटवर्ती एकिकृत संयन्त रहे छटी पंच वर्षिय योजना में इसे आंध्रप्रदेश के विशाखा पतनम नगर में राश्ट्रिय इस्पात निगम लिमिटेड द्वारा स्थापित किया गया है ये 36 गड़ की बैला डिला खानों का उत्तम कोटी का लोह अयस्क इस्तमाल करता है दामोदर घाटी कोईला क्षेत्रों से इसे कोईला मिल जाता है चूने का पत्थर और डोलोमाइट खंबम जिले में उपलब्ध है क्या है हमारे चारों ओर लोहे और इसपात उद्द्योग की अवस्थिती अभी आप सुन रहे थे ये वारता वाचक थे दलजीत सचदेव विशे संयोजक प्रोफेसर रामजन शर्मा विशे संपादन आरपी मिश्र आलेक एसके शर्मा नर्मान संचालन प्रभुदयाल खटर ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान एवं प्रस्थुती वंदना अरिमर्दन प्रस्थुती चत्रुद नर्मान एत्रुदी कर दूने सत्यot मिश्र。